पचास और पचपन पर मुझे बोलने का मौका दिया। आज दोनों ही माननीय मंत्री जी यहाँ विराजे हैं। शुरुआत में जब ये मांगे देख रहा था तो लगा कि इस पे चर्चा की जरूरत ही कहाँ है। खाद्य आपूर्ति, सहकारिता,
आठ।
मैं नया हूँ, पहली बार आया हूँ। जब धीरे धीरे इन तमाम कट मोशंस को पढ़ा, तमाम बड़े भाइयों को सुना, तब लगा कि वाकई ये तो बहुत बड़ा इश्यू है। खाद्य एवं आपूर्ति जब पढ़ते हैं तो हाथ के बाल खड़े हो जाते हैं, रोंगटे खड़े हो जाते हैं। इसमें उस वर्ग की बात हो रही है जिसके पास खाने के लिए अनाज नहीं है, वो हमारे भाई हैं। जो आर्थिक रूप से कमजोर वो जो लोग हैं जिनके पास जीवन यापन के लिए अनाज नहीं है, वो जो बीपीएल हमारे भाई हैं, उनकी बात है। तो मुझे लगा कि इस मौके पे मुझे बोलना चाहिए। मुझे जानकारी ज्यादा नहीं है, पर मैं माननीय मंत्री जी से यह निवेदन करूँगा, क्योंकि इसके अंदर एक जो मुख्य समस्या मुझे दिखी खाद्य एवं आपूर्ति की, कि साहब नई राशन की दुकानें खुलनी चाहिए। कई सारे हमारे ऐसे भाई हैं जिनका नाम उस लिस्ट में नहीं है। नाम हम कैसे जोड़ें? उस व्यक्ति तक, उस पंक्ति में आखिरी बैठे व्यक्ति तक अनाज कैसे पहुंचाएँ ताकि वो अपना और अपने परिवार का जीवन यापन कर सके। इसके लिए आप काम करेंगे, आप संवेदनशील होकर काम करेंगे, ऐसा मुझे पूरा भरोसा है। राशन की दुकान आज से नहीं, हमेशा से देखते आ रहे हैं। मुझे आज भी वो वक्त याद है जब कोई छोटा सा जरीकन लेके केरोसिन ले, ले, लेने के लिए लोग आया करते थे। लाइटें तो अब आई है साहब, लाइट की तो डिमांड हम अब कर रहे हैं। वो दौर जब केरोसिन से दिया जलाया करते थे, उस दौर में भी सहकारिता और खाद्य आपूर्ति की बहुत बड़ी भूमिका हुआ करती थी।